नमो नमः छात्रों, aas vidyalaya से मैं निधि श्रीवास्तव Sanskrit की इस कक्षा में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। छात्रों, सिकता सेतु अर्थात बालू से बने हुए पुल के विषय में हम लोगों ने पिछली कक्षा में चर्चा की। छात्रों, यह नाट्यांश है और ये सोमदेव द्वारा रचित कथा सरित सागर के सातवें अध्याय से लिया गया है। और इस नाटक में स्वर्ग से उतरकर इंद्र भगवान खुद आए हैं, जो कि वेश बदलकर बच्चे को सही मार्गदर्शन दे रहे हैं। बच्चा और उनमें आपसी बातचीत हो रही है। वो इंद्र भगवान को बालू से, रेत से पुल बनाते देखकर उनका उनके ऊपर हंस रहा है, उनका मजाक कर रहा है और उनसे कहता है कि आप क्यों व्यर्थ में समय गंवा रहे हैं, आप क्यों व्यर्थ बेकार का समय गंवा रहे हैं। आपको बालू में कहीं, बालू से, रेत से कहीं पानी में क्या बनेगा, पुल बनेगा क्या? आपने इतना सोचा भी नहीं। तो वो कहते हैं प्रयत्न से सब कुछ हो सकता है, इंद्र भगवान उसको कह सकते हैं, कहते हैं। तो वो कहता है कि राम ने समुद्र में पत्थरों से, चट्टानों से पुल बनाया, तो आप उनका अतिक्रमण क्यों कर रहे हैं, आप उनका बदला क्यों ले रहे हैं, आप उनको दबाना क्यों चाह रहे हैं बालू से, रेत से क्या करके घर पुल बनाकर, सॉरी। तो छात्रों, वो उनसे बहस करता है और उनको कहता है कि उनसे कहता है कि हाय, इस संसार में मूर्खों की कोई कमी नहीं है, इतनी तेज प्रवाह वाली नदी में भी कहीं बालू से पुल बनेगा, इनका प्रयत्न तो बेकार ही है। और जोर से उनके ऊपर हंसता है और उनको बोलता है कि सोचो तो जरा, बुद्धि तो लगाओ कि क्या बालू से कहीं रेत से कहीं पुल बनेगा। तो छात्रों, अभी तक की स्टोरी में आपने यहाँ तक पढ़ा, आगे की स्टोरी में क्या बातें होती हैं दोनों के बीच में, उसको जानने के लिए आइए देखते हैं छात्रों हम लोग क्लास नाइन Sanskrit नौवां पाठा सिकता सेतु का चतुर्था भाग। प्रस्तुत पाठ में छात्रों गद्यांश एवं पद्यांश का Hindi भाषा में अर्थ, अन्वय, शब्दार्थ, संधि विच्छेद पर हमने प्रकाश डाला है। और छात्रों यह गद्यांश पुरुष से लेकर मम तक है। तो देखिए ध्यान से छात्रों, पुरुष यानी कौन? इंद्र भगवान, वो बोल रहे हैं।
सोत प्रासम चिंतितम चिंतितम। उसने बोला ना कि आपने सोचा भी नहीं जरा भी, तो वो कह रहा है सोत प्रासम यानी उत्साहपूर्वक, खुशी से वो उसकी बात को समझ गए और वो खुशी से बोलते हैं उत्साहपूर्वक। चिंतितम चिंतितम यानी सोचा सोचा। सम्यक चिंतितम यानी भली प्रकार, सम्यक यानी अच्छे प्रकार से, भली प्रकार से, चिंतितम यानी भली प्रकार से सोचा। ना अहम सोपान मार्गै रट्टम धीरोढ़ुम विश्वसिमी समुत्प्लुत्यैव गंतुम क्षमो अस्मि। उन्होंने कितनी बड़ी बात से उस बच्चे को समझाया। देखिए छात्रों, उन्होंने क्या कहा, ना अहम, संधि हो रही है, ना प्लस अहम यानी ना यानी नहीं, अहम यानी मैं, सोपान मार्गे रट्टम धीरोढ़ुम यानी सीढ़ी के मार्ग से ऊपर जाने में विश्वसिमी यानी विश्वास नहीं करता हूं मैं। तो उन्होंने उसको क्या बोला कि मैं सीढ़ी के मार्ग से वन बाई वन स्टेप के द्वारा मैं ऊपर तक तरक्की के मार्ग में जाने में विश्वास नहीं करता हूँ। समुत्प्लुत्य गंतुम क्षमोस्मि। समुत्प्लुत्य यहाँ पर संधि हो रही है, समुत्प्लुत्य प्लस एव, गंतुम यानी जाने में, क्षमोस्मि यानी क्षमा, क्षमा यानी क्षमा और अस्मि यानी हूँ, तो क्षमा यानी समर्थ हूँ। तो वो क्या कह रहे हैं कि समुत्प्लुत्य यानी उछल कर, समुत्प्लुत्य यानी उछल कर, एव यानी ही, गंतुम यानी जाने में, क्षमा यानी समर्थ, अस्मि यानी हूँ। तो उसने क्या बोला इंद्र भगवान ने खुशी से कि सोचा, बहुत अच्छी तरीके से सोचा मैंने, मैं सीढ़ी के मार्ग से जाने में विश्वास नहीं करता हूँ, मैं तो उछलकर एक बार में ही जाने में समर्थ हूँ। ऐसा वह उस बालक को बताते हैं। तो तपोदत्त कहता है, आगे सुनिए, तपोदत्ता सव्यंगम यानी व्यंग्य के साथ, साधु साधु यानी बहुत अच्छा बहुत अच्छा, आंजनेयम अप्यतिक्रामसी यानी अभी तो उसने श्लोक के माध्यम से क्या कहा था कि आप राम का अतिक्रमण कर रहे हैं, अभी उसने व्यंग करते हुए कहा साधु साधु यानी अच्छा यानी बहुत अच्छा, आंजनेय आंजनेय यानी अंजनी पुत्र, आंजनेयमपि अप्यतिक्रामसी, आंजनेय यानी अंजनी का पुत्र, अप्य यानी अपि, अतिक्रामसी यानी उनका अतिक्रमण कर रहे हैं। तो उसने क्या बोला, यहाँ पर संधि हो रही है छात्रों, आंजनेय अप्यतिक्रामसी में आंजनेय प्लस अति अपि प्लस अतिक्रामसी। तो उसने व्यंग पूर्वक कहा कि ठीक है ठीक है या उचित है उचित है, आप हनुमान का अतिक्रमण कर रहे हैं, क्योंकि हनुमान को बोला गया था जड़ी बूटी लाने के लिए, परंतु वो तो पूरा का पूरा पहाड़ ही उठाकर ले आए थे। ऐसा देखिए यहाँ पर पिक्चर में दिखा भी रहे हैं। तो उसने व्यंग्य किया कि आप तो छलांग मारकर जाना चाहते, यानी उचित है, ठीक है, आप हनुमान का अतिक्रमण कर रहे हैं। तब पुरुष सविमर्शम को अत्र संदेह, यानी पुरुष उनको सविमर्शम यानी जो इंद्र भगवान थे वो सोच समझकर बोलते हैं। को अत्र, को यानी कहा प्लस अत्र संधि हो रही है, संदेह, संदेह यानी डाउट है, तो यहाँ पर क्या संदेह है ऐसा वो बोल रहा है। सोच विचार कर पुरुष उसके सामने बोलते हैं कि को अत्र संदेह, को यानी क्या, अत्र यानी यहाँ, संदेह यानी डाउट है, शक है, तो इसमें यहाँ क्या संदेह है। किंच, यहाँ पे भी संधि हो रही है, किम प्लस चा, और क्या, किम यानी और क्या, चा यानी और। तो उसने बोला, पुरुष ने यानी इंद्र भगवान ने बोला सोच विचार के साथ कि यहाँ क्या संदेह है और क्या, यानी मैं अंजनी पुत्र के समान ही जाना चाहता हूँ। फिर वो श्लोक कहते हैं, विना लिप्य अक्षर ज्ञानम तपोभिरेव केवलम यदि विद्या वशे स्यूयस्ते सेतुरेश तथा माम। हाँ तो ठीक है छात्रों, वो क्या कह रहा है कि बिना लिप्य अक्षर ज्ञानम तपोभिरेव केवलम यदि विद्या वशे स्यूयस्ते सेतुरेश तथा मम। अर्थात इस श्लोक का तात्पर्य समझने के लिए हमको सबसे पहले इसका अन्वय करना पड़ेगा छात्रों। अन्वय करने के लिए वही बातें, कर्ता कर्म क्रिया और इनके विशेषण को अन्य विभक्तियों के साथ एक पंक्ति में सुनियोजित करना ही अन्वय कहलाता है छात्रों। तो अन्वय देखिए इस श्लोक का, यदि लिपि अक्षर ज्ञानम विना केवलम तपो भी एव विद्या ते वशे स्यु तथा मम एषा सेतु। यानी उसने क्या कहा, यदि यानी यदि, लिपि अक्षर ज्ञानम यानी लिपि अक्षर ज्ञान के बिना, विना यानी बिना, केवलम यानी केवल, तपो भी यानी तपस्या के द्वारा, एव यानी ही, विद्या यानी विद्या, ते यानी तुम्हारे द्वारा, वशे यानी वश में, स्यु यानी हो, तथा यानी तो, मम ऐसा सेतु तो मेरा यह पुल क्यों नहीं। उसने क्या बोला, यदि बिना लिपि अक्षर ज्ञान के यानी बिना लिखे पढ़े ही जब तुम तपस्या के माध्यम से केवल विद्या को अपने वश में कर सकते हो तो मैं यह पुल क्यों नहीं बना सकता हूँ कोशिश करके। ठीक है, ऐसा उसने इंद्र भगवान ने उसे समझाया।
शब्दार्थ देखिए छात्रों, यहाँ पे तपोभी तपस्या से, स्यु यानी हो, सेतु यानी पुल। संधि विच्छेद देख लीजिए श्लोक का। विना लिपि अक्षर ज्ञानम, लिपि अक्षर ज्ञानम में संधि हो रही है, लिपि प्लस अक्षर ज्ञानम। तपोभीरे, तपोभीरे में संधि हो रही है, तपोभी प्लस एव। केवलम यदि विद्या वशे, स्यु अस्ते में भी संधि हो रही है, स्युः प्लस ते। सेतु रेशा में भी संधि हो रही है, सेतु प्लस एशा तथा मम। अर्थ देख लीजिए छात्रों, यदि लिपि अक्षर ज्ञान के बिना केवल तपस्या के माध्यम से विद्या तुम्हारे वश में हो सकती है तो मेरा यह पुल भी बन सकता है, ऐसा उसने बताया। किसने? इंद्र भगवान ने। इंद्र भगवान ने बालक को कितनी बड़ी बात के द्वारा समझाया कि बिना लिपि अक्षर ज्ञान के यदि तुम तपस्या के माध्यम से ही केवल क्या कर सकते हो, विद्या को प्राप्त कर सकते हो, तो मैं कोशिश करके यह पुल तो नदी में बना ही सकता हूँ बालू से। ठीक है, तो छात्रों यह गद्यांश यहाँ पर समाप्त होता है। आपको आज के इस गद्यांश में इंद्र और तपोदत्त नामक बालक में बहस हो रही है। तपोदत्त हंसता है और उनसे बार बार यही कहता है कि कभी कहता है कि आप राम का अतिक्रमण कर रहे हो, तो इंद्र सोच विचार के कहते हैं कि मेरे को सीढ़ी से जाने में कोई दिलचस्पी नहीं है, मैं तो उछल कर एक बार में छलांग मारना चाहता हूँ। तो वो कहते हैं अच्छा तुम तो क्या कर रहे हो, राम का अतिक्रमण कर रहे हो, ए पुरुष तुम हनुमान सॉरी तुम हनुमान का अतिक्रमण कर रहे हो। तो वो कहते हैं इसमें क्या बुराई है, कुछ सोचते हैं इंद्र भगवान और कहते हैं इसमें क्या बुराई है, ठीक ही तो है। जब तुम बिना लिपि अक्षर ज्ञान के बिना तपस्या के माध्यम से केवल विद्या अध्ययन कर सकते हो तो मैं उनका अतिक्रमण तो कर ही सकता हूँ और मैं पुल भी बना सकता हूँ, ऐसा वह बोलते हैं, इंद्र भगवान उसको समझाते हैं। तो छात्रों आपको यह गद्यांश और पद्यांश से भरा भाग कैसा लगा आप जरूर बताइएगा। अगर आपको इस अंश में कोई भी डाउट है तो आप aas vidyalaya के ऐप्स को लाइक करके क्वेरी में जाकर अपना डाउट पूछ सकते हैं, मैं आपका जवाब जल्द से जल्द दूंगी। तब तक के लिए धन्यवाद छात्रों, नमो नमः।